नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank Ltd के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank Ltd में निवेशकों को डर लग रहा है और ये डर क्यों लग रहा है, किस कारण से लग रहा है, इस वीडियो में पूरा एनालाइज करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर Yes Bank Ltd में पिछले एक सालों से हो क्या रहा है और आगे की रणनीति हमारी क्या होनी चाहिए यदि आप लोगों ने Yes Bank Ltd में अपने पैसे को इन्वेस्ट किया है या निवेश करने की सोच रहे हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट डेटा फिगर्स को एनालाइज करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि अभी फ़िलहाल Yes Bank Ltd में क्या माहौल बन रहा है, क्या हमें इसके शेयर्स को बेच के निकल जाना चाहिए और जो एफपीओ की बात आ रही है कि जो दस हज़ार करोड़ रुपए Yes Bank Ltd जुटाने की जो प्लानिंग चल रही है फंड रेजिंग की, तो बहुत से लोग ऐसे बोल रहे हैं कि Yes Bank Ltd का स्टॉक जो है पाँच रुपये पे प्राइस पे आ जाएगा। तो इसके डर से जो है माहौल में, स्टॉक मार्केट में एक पैनिक माहौल क्रिएट किया जा रहा है ताकि जो रिटेल निवेशक है वो जो है यहाँ से अपना सौदा घाटे में काट कर जो है मार्केट से एग्जिट हो जाए। सबसे पहले मेन मुद्दा है कि पिछले एक सालों से Yes Bank Ltd में हो क्या रहा है और Yes Bank Ltd का शेयर बढ़ क्यों नहीं रहा है। सारे लोगों का क्वेश्चन है कि सर आप डेली वीडियो अपलोड करते हो, डेली बनाते हो और Yes Bank Ltd में तो कुछ होता नहीं है। देखिए Yes Bank Ltd में जो निवेश रिटेलर है वो जो है पूरी तरह से डरा हुआ है, सहमा हुआ है। मैं सच्चाई बताने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों, क्योंकि रिटेल निवेशक इस बात से डर लग रहा है क्योंकि जितने भी ब्रोकरेज फर्म हैं या जो भी ब्रोकिंग कंपनियां हैं, जैसे कि आप ई एम के ग्लोबल को ले लीजिए, आनंद राठी जी को ले लीजिए। आनंद राठी जी अभी भी अपने सेल कॉल पे मेंटेन किए हुए हैं और उनका मानना है कि Yes Bank Ltd को चौदह रुपये पर बेच देना चाहिए, क्योंकि उनका मानना है कि Yes Bank Ltd का स्टॉक चौदह रुपये के नीचे चला जाएगा। इसके अलावा E M K global, Elara capital, I C I C I securities और इसके अलावा अन्य सारे ब्रोकर्स फर्म हैं जो ये चाहते हैं कि Yes Bank Ltd को नीचे की तरफ लाया जाए, क्योंकि एलारा कैपिटल का मानना है और आनंद राठी का मानना है कि Yes Bank Ltd का शेयर में जो इसका एनपीए है ये भी जो है ग्रोथ हो रही है, साथ साथ इसका नेट प्रॉफिट भी बढ़ रहा है और इसकी एसेट क्वालिटी जो है डी इम्प्रूव हो रही है, यानी कि इसकी एसेट क्वालिटी में जो है प्रभाव पड़ रहा है, जिसके कारण जो है रिटेल निवेशकों को सोचने पर मजबूर किया जा रहा है कि आखिर Yes Bank Ltd में हो क्या रहा है। तो जो हमारे रिटेल निवेशक हैं जिन्होंने Yes Bank Ltd में अपने पैसे को निवेश किया है, वो थोड़े टाइम के लिए सोचने पर मजबूर हो जा रहे हैं कि आखिर एक रेटिंग एजेंसी बोलती तो सही है, लेकिन इतनी सारी रेटिंग एजेंसियां बोल रही हैं, यानी कि Yes Bank Ltd में कुछ बड़ा होने वाला है, या तो Yes Bank Ltd ऊपर जाएगा या तो नीचे जाएगा। लेकिन अधिकतर लोग इसे जो है निगेटिव ले रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ यदि आप इसके जो MD Yes Bank Limited के जो MD हैं, MD और सीईओ हैं मिस्टर प्रशांत कुमार, उनका क्या कहना है, ये भी चीज़ें आपको जानने की आवश्यकता है, क्योंकि Yes Bank Limited की जो कमान है इस समय वो इसके MD यानी कि मिस्टर प्रशांत कुमार के हाथों में है। मिस्टर प्रशांत कुमार का मानना है कि Yes Bank Limited की जो कल जो इंजन है, Yes Bank Limited की जो गाड़ी है, अब वो रिटेल निवेशकों के हाथ में है, क्योंकि वो चाहेंगे तभी इसकी एसेट क्वालिटी इंप्रूव होगी। ये बिल्कुल सटीक बात उन्होंने कहा है कि जब से मोरेटोरियम लगा था, आपको पता होगा कि सत्रह मार्च के बाद इंडियन गवर्नमेंट ने, आरबीआई ने सारे बैंकों पर मोरेटोरियम लगा दिया था सिक्स मंथ के लिए कि बैंक से जो भी लोग कर्जा लेते हैं उन पर जो है ब्याज नहीं दिया जाएगा। तो इसके चलते आप लोगों ने देखा मार्च से लेकर जुलाई अगस्त तक बैंकिंग के सारे के सारे शेयर्स जो है धराशायी होते नजर आ रहे थे। चूँकि उस समय लॉकडाउन का काम चल रहा था, कोरोना काल की वजह से पूरे देश में लॉकडाउन लगाया गया था और जिसके चलते सत्रह मार्च से जो है मोरेटोरियम का जो है नियम लगाया गया था। तो इसके चलते बैंकों का जो रेवेन्यू होता है, जो उनका प्रॉफिट होता है, उसमें जो है घट प्रॉफिट जो है उनका घटता हुआ दिखा। और उस समय Yes Bank Limited दिवालिया घोषित हो चुका था, क्योंकि आपको याद होगा कि 6 मार्च 2020 को Yes Bank Limited का शेयर दोस्तों पाँच रुपये पैंसठ पैसे पे आ गया था। तो उस समय ये माहौल बन रहा था कि अब Yes Bank Limited डूब जाएगा, लेकिन उस समय एसबीआई ने जो है Yes Bank Limited को बचा लिया और पचास हजार करोड़ का फंड की लिक्विडिटी डाल के जो है Yes Bank Limited को पुनः जिंदा किया। जो तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दो पिछले एक हफ्तों से देखने को मिल रही है कि Yes Bank Limited और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की जो प्राइस है, जो चार्ट है, जो डेटा है, उन दोनों को एक साथ प्रेजेंट किया जा रहा है। आप ये न्यूज़ को ध्यान से सुनिएगा दोस्तों कि Yes Bank Limited और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को जो है एक साथ ऐसा माना जा रहा है कि Yes Bank Limited और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है आपस में मर्ज हो जाएंगे। ये भी एक नेगेटिव न्यूज़ है, क्योंकि यदि Yes Bank Limited को आ, बिकना होता तो उसी समय बिक गया होता जिस समय Yes Bank Limited ने एसबीआई से पचास हज़ार करोड़ का फंड लिया था। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों कि Yes Bank Limited के जो सीईओ सीईओ हैं मिस्टर प्रशांत कुमार, वो लगातार इस चीज़ को जुटाने में, निवेशकों का विश्वास जीतने में लगे हुए हैं कि Yes Bank Limited में आपको प्रॉफिट होगा, लेकिन आपको इसमें पेशेंस यानी कि धैर्य रखना पड़ेगा। और ये भी बात सही है दोस्तों कि Yes Bank Limited का स्टॉक्स एक मल्टी बैगर स्टॉक है, लेकिन शॉर्ट टर्म में यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है। मैं हर एक वीडियो में बोलता हूँ कि कोई भी न्यूज आए, चाहे वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से आए या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के शेयर्स को या Yes Bank Limited के शेयर्स को एक साथ कंपेयर किया जाए या कितने भी निगेटिव न्यूज़ फैलाई जाए, आपको अपना शेयर बेचना नहीं है। क्योंकि यदि आप लोगों ने यहाँ पर अपना शेयर बेच दिया तो फिर आप मार्केट से बाहर हो जाओगे और जो बड़ा खिलाड़ी है वो आपकी हाथों से जो है सस्ते दामों में माल को छीन लेगा।
मैं इस वीडियो के अंत में अभी आप वीडियो में बने रहिएगा प्लीज़। मैं वीडियो में अभी कुछ ऐसे डेटा प्रेजेंट करूंगा जिसके बेसिस पे आप समझ जाएंगे कि Yes Bank Ltd में आखिर असली खेल क्या चल रहा है। देखिए, इसको सीईओ जो हैं लगातार अपने निवेशकों को भरोसा दिलाने पर लगे हुए हैं और बैंक जो है अच्छे कोर वैल्यू पर काम कर रहा है। क्योंकि राणा कपूर थे तो राणा कपूर में सिर्फ आपको घपलों की न्यूज आती थी, उस समय घोटाले और घपले ज़्यादा होते थे। लेकिन जब से Yes Bank Ltd के जो नए सीईओ हैं, बैंक जो है लगातार जो है अच्छी दिशा में काम कर रहा है। बैंक में डिपॉजिट की संख्या इंक्रीज हो रही है, बैंक की एसेट क्वालिटी पहले की अपेक्षा मजबूत हो रही है। यही कारण है कि Yes Bank Ltd का शेयर मिड कैप की कैटेगरी से जंप करके लार्ज कैप की कैटेगरी में इंडेक्स हुआ है। इसके अलावा Yes Bank Ltd को नेक्स्ट निफ्टी निफ्टी फिफ्टी में भी जगह मिलना तय है। इस महीने के लास्ट तक जो है निफ्टी जो है स्टॉक मार्केट की जो का जो इंडेक्स है वो भी रीबैलेंसिंग का काम होता है, तो उसमें आपको निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में Yes Bank Ltd शामिल होता हुआ दिखेगा। जहां तक बात है दोस्तों चार्ट का, तो यदि आप वनडे के चार्ट को एनालाइज करें तो अभी भी अपने सपोर्ट लेवल से थोड़ा सा ऊपर Yes Bank Ltd का स्टॉक्स मूव करता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि Yes Bank Ltd का जो सबसे तगड़ा सपोर्ट लेवल है दोस्तों वो है पंद्रह रुपये पचास पैसे। जी हाँ दोस्तों, कुछ लोग सोलह रुपये मान रहे हैं, लेकिन मैं इसको पंद्रह रुपये पचास पैसे का लेवल सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल के रूप में मान रहा हूँ। और जो इसका रजिस्टेंस लेवल है दोस्तों वो है सत्रह रुपये का। जी हाँ दोस्तों, रजिस्टेंस लेवल सत्रह रुपये का है और पंद्रह रुपये पचास पैसे का लेवल इसका सपोर्ट लेवल आप मान के चल सकते हैं। तो अभी फिलहाल Yes Bank Ltd अपने सपोर्ट और रजिस्टेंस लेवल के बीच में मूव कर रहा है पिछले एक महीनों से, तो आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। और अब जो मैं डेटा प्रेजेंट करने जा रहा हूं उस डेटा को आप सुन के या देख के आप पूरी तरह से आश्वस्त हो जाएंगे और Yes Bank Ltd को किसी भी कीमत पर नहीं बेचेंगे। बात करें आज के ट्रेडिंग सेशन में तो गैप अप ओपनिंग हुई, सोलह रुपये पचपन पैसे से ओपन हुआ, सोलह रुपये पैंसठ पैसे का इसने हाई बनाया और सोलह रुपये पच्चीस पैसे आज Yes Bank Ltd का लो रहा। तो अब वो कौन सा डेटा है जिसके बेसिस पे आप समझ सकते हैं कि Yes Bank Ltd में आखिर खेल क्या चल रहा है, तो जानते हैं दोस्तों कि वो कौन सा डेटा है। आज की ट्रेडिंग सेशन आप देखिए Yes Bank Ltd में हुआ क्या है। आज Yes Bank Ltd में पाँच करोड़ बासठ लाख सैंतीस हज़ार इक्कीस की क्वांटिटी में Yes Bank Ltd में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से दो करोड़ चौवालीस लाख सड़सठ हज़ार नौ सौ अट्ठासी की क्वांटिटी में Yes Bank Ltd में शेयर्स की डिलीवरी उठाई गई है। तकरीबन तैंतालीस दशमलव इक्यावन परसेंट के करीब में Yes Bank Ltd में शेयर्स की डिलीवरी उठाई गई है। यानी ये डेटा फिगर्स आपको क्या कहता है, मैं आपको एक वीडियो में बताया था कि जब भी Yes Bank Ltd का शेयर ज़्यादा ट्रेडिंग नहीं होगा, वॉल्यूम इंक्रीज नहीं होगा और धीरे धीरे ये लोगों की नज़रों से दूर होता जाएगा। न्यूज इस पर आनी बंद हो जाएंगी, ऐसा लगेगा कि Yes Bank Ltd सुस्त पड़ गया है, फिर वहां से जंप करता हुआ आपको दिखाई देगा। अब वो टाइम आ चुका है दोस्तों, क्योंकि Yes Bank Ltd अब सुस्त पड़ रहा है, लोग इसे इग्नोर कर रहे हैं। क्योंकि जब स्टॉक हाईलाइट होता है उसमें लगातार न्यूज आती हैं, चाहे आप सेलिंग की न्यूज़ कहें या बाइंग की न्यूज़, तो फिर उस स्टॉक्स में उतनी मूवमेंट आपको नहीं मिलती है। लेकिन अब यहाँ से Yes Bank Ltd धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाता हुआ आपको नजर आएगा। तो आपको क्या करना है, आपको वेट करना है, क्योंकि आपका एक ही काम है, इंतजार करना। यदि इंतजार नहीं कर सकते तो ये शेयर बाजार आप लोगों के लिए नहीं बना है। ये बात आज नहीं तो कल नहीं तो परसों आपको क्लियर हो जाएगी, क्योंकि स्टॉक मार्केट में पैसा कमाना उतना ही कठिन काम है जितना कि ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतना। तो यदि आप इसमें मेडल जीतना चाहते हैं तो इंतजार करने की क्षमता को डेवलप कीजिए, आपका फायदा निश्चित तौर पे होगा। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हमारा उत्साह बढ़ता रहे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।